सो हेलो एंड वेलकम. तो आज हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं क्लास नाइन्थ का साइंस का चैप्टर नंबर फोर मोशन का सेकंड वीडियो। तो इसके पहले वाले वीडियो में हमने डिस्कशन कर लिया था कि मोशन क्या होता है, तो मैंने वहां पर आपको समझाया था कि जब भी कोई ऑब्जेक्ट होता है, जब वो टाइम के साथ अपने पोजीशन को बदलता है, मतलब टाइम भी बदलेगा और अगर उसका पोजीशन भी बदलेगा, तब हम लोग बोलते हैं कि वो जो ऑब्जेक्ट है वो किस में है, मोशन में है करके। अब हम लोग यहाँ पर मोशन का जो है क्या करेंगे, डिटेल में जो है देखेंगे इसका डिस्क्रिप्शन ऑफ मोशन, ठीक है। Come, let's see the changes in the position of a moving object. An object begin its motion from point O, which can be considered as initial point. मान लेते हैं कि कोई एक ऑब्जेक्ट है, जो ऑब्जेक्ट जिसका इनिशियल जो पॉइंट है उसको हमने क्या नाम दे के रखा हुआ है, ओ। मतलब वो ऑब्जेक्ट यहां से जो है चलना चालू करेगा, उसका स्टार्टिंग का जो पोजीशन है उसी को बोलते हैं इनिशियल पॉइंट, ठीक है। जैसे अगर आप अपने घर से स्कूल जाने के लिए अगर निकलते हो तो आपका जो घर है वो आपका क्या कहलाएगा, इनिशियल पॉइंट कहलाएगा। और जब आप स्कूल पहुंच जाओगे तो स्कूल आपका क्या कहलाएगा, फाइनल पॉइंट कहलाएगा, ठीक। So O is the initial point. First the object moves from O to D, then D to C and later from C to B and B to A. पहले वो ऑब्जेक्ट क्या किया, O से कहां गया, D पे गया, फिर D से कहां गया, वो C पे गया, फिर C से वो कहां गया, B पे गया, फिर B से वो कहां पर गया, A पर गया। The path from O to A covered by the object that is OA is equal to 50 kilometre. अब देखो जो ऑब्जेक्ट है जो इनिशियल पॉइंट से चलना चालू किया और A उसका फाइनल पॉइंट है, फाइनल पॉइंट मतलब जहां पर वो जाके रुक जाएगा, तो ये हो गया फाइनल पॉइंट और ये हो गया हमारा इनिशियल पॉइंट। तो वो जो भी ऑब्जेक्ट था वो इनिशियल से फाइनल कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया, देखो 5, 10, 15, 20 ऐसे करते करते वो जो ऑब्जेक्ट है वो 50 किलोमीटर का डिस्टेंस जो है क्या किया है, कवर किया है। Now it return back on the same path from B to C. अब वो ऑब्जेक्ट क्या कर रहा है, वापिस आ रहा है। वापिस आ रहा है का मतलब क्या है कि वो जो है फिर से इस डायरेक्शन में रिटर्न आ रहा है। तो जब वो रिटर्न आ रहा है तो देखो कौन सा गया, वापिस जब आएगा तो ए से बी जाएगा, बी से सी जाएगा, सी से डी जाएगा, डी से ओ जाएगा। तो वो पहुंच गया कहां पर, रिटर्न आते समय वो आया, वापिस आया, वापिस आया, वापिस आया और कहां तक पहुंच गया, इस डी वाले जगह पर जो है क्या हुआ, पहुंच गया। The total length of the path covered by the object is, अब वो आदमी तो पहले क्या किया, ओ से लेके ए तक गया, ओ से लेके ए तक गया, जो कि कितना डिस्टेंस है, 50 किलोमीटर। फिर वो ए से वापिस आया कहां तक, इनिशियल पॉइंट तक नहीं आया, डी तक आया। तो <laughs> ए से लेके डी तक का डिस्टेंस कितना होगा, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 35 किलोमीटर और 5 40 किलोमीटर यहां से, ठीक है, सॉरी 5, ये हुआ 10, ये हुआ 15, ये हुआ 20, ये हुआ 25, ये हुआ 30, ये हुआ 35 और ये हुआ 40। तो 40 किलोमीटर वो वापिस आया। तो टोटल डिस्टेंस कितना हो गया, 50 जाने का और 40 जो है आने का।
The total the total length of path covered by the object is called distance. अब यहाँ पर एक नया डेफिनेशन बना डिस्टेंस। डिस्टेंस क्या होता है? The total length of the path covered by the object. जब भी कोई ऑब्जेक्ट चालू होता है और जब तक वो रुकता नहीं है तो स्टार्ट होने से लेके एंड होने तक वो जितना भी लेंथ क्या करता है, जितना भी पाथ को कवर करता है या लेंथ ऑफ पाथ को कवर करता है, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं? डिस्टेंस बोलते हैं। इस एग्जांपल में हमारा डिस्टेंस कितना है? 90 kilometre. But what is the difference between the object's initial and final position? अब देखो टोटल डिस्टेंस क्या होता है, इनिशियल से फाइनल पॉइंट तक पहुँचने के लिए जो ऑब्जेक्ट जितना लेंथ ऑफ पाथ को कवर करता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? डिस्टेंस बोलते हैं, जो कि इस एग्जांपल में 90 किलोमीटर है। लेकिन इनिशियल पॉइंट क्या होता है और फाइनल पॉइंट क्या होता है? देखो इनिशियल पॉइंट या इनिशियल पोजीशन ऑफ ऑब्जेक्ट वो होता है जहाँ से वो मोशन करना चालू करता है, और फाइनल पोजीशन क्या होता है जहाँ पर जाकर वो रुक जाता है। तो इस एग्जांपल में इनिशियल पॉइंट कौन सा था? ओ। ओ से वो कहां गया? ए तक। ए से फिर कहां वापस आकर रुका? डी तक। तो डी हमारा क्या कहलाएगा? Final point. इनिशियल पॉइंट जहाँ से वो चलना चालू किया, फाइनल पॉइंट जहाँ पर वो जाकर रुक गया। अगर आप स्कूल जाने के लिए घर से निकल रहे हो तो आपका घर इनिशियल पॉइंट होगा, स्कूल पहुँच के आप रुक गए तो आपका फाइनल पॉइंट होगा। Difference between the initial and final position of the object is 10 kilometre. अब देखो इनिशियल पोजीशन कौन सा है? ये वाला है, और फाइनल पोजीशन कौन सा है? डी है। तो इनिशियल पोजीशन और फाइनल पोजीशन के बीच में जो है कितना डिफरेंस है? ये फाइनल नहीं है ना, फाइनल जो है ओ से लेके ए तक था, जर्नी का था, फाइनल डिस्टेंस ये होगा, लेकिन ए से वो वापिस आया है और तो फाइनल जो लोकेशन होगा वो कौन सा होगा? हमारा डी वाला फाइनल होगा, ठीक है, क्योंकि वो ए पे जाकर रुका नहीं, वापिस आ गया। तो ये इनिशियल है और ये फाइनल है, तो इनिशियल और फाइनल के बीच में कितना किलोमीटर का डिफरेंस है? 10 किलोमीटर का डिफरेंस है। Here the difference between the initial and final position of an object is 10 kilometer. This difference is called displacement. आपको दो चीजें एग्जाम में हमेशा पूछेगा, डिफरेंस मतलब एक तो डिस्टेंस का डेफिनेशन, दूसरा डिस्प्लेसमेंट का डेफिनेशन, और दूसरा question what is the difference between distance and displacement. तो डिस्प्लेसमेंट क्या होता है? इनिशियल पॉइंट से फाइनल पॉइंट के बीच में जो डिफरेंस होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? डिस्प्लेसमेंट बोलते हैं। और डिस्टेंस क्या होता है? अपने जर्नी के दौरान जो टोटल डिस्टेंस जो कवर किया रहता है उसको क्या बोलते हैं, या टोटल लेंथ ऑफ पाथ जो कवर होता है उसको बोलते हैं डिस्टेंस। और फाइनल पोजीशन और इनिशियल पोजीशन के बीच का जो डिस्टेंस होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? डिस्प्लेसमेंट बोलते हैं। ठीक है, I hope आपको डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट दोनों बातें समझ में आ गई होंगी। Now let's understand distance covered in displacement is more depth. आप थोड़ा सा डिटेल में और पढ़ते हैं कि डिस्टेंस क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट क्या होता है। ठीक है, तो डिस्टेंस मतलब टोटल लेंथ ऑफ पाथ और डिस्प्लेसमेंट मतलब क्या हो गया, इनिशियल और फाइनल पोजीशन के बीच का डिफरेंस। जैसे मान लो ये आपका घर है, ठीक है, ये आपका घर है और आपका स्कूल है यहाँ पर, स्कूल है ये। आपके घर से आपके स्कूल का जो डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस मान लेते हैं कि ये डिस्टेंस है हमारा 10 किलोमीटर का, ठीक है। तो आप सुबह स्कूल के लिए निकले अपने घर से, तो आपका इनिशियल पॉइंट कौन सा हो गया? आपका इनिशियल पॉइंट हुआ है होम, और गए कहां पे? स्कूल। तो 10 किलोमीटर चल के गए, फिर स्कूल में पढ़े और वापिस आ गए। तो इस एग्जाम्पल में आपका इनिशियल और फाइनल पॉइंट क्या है? सेम है। तो जब आपका इनिशियल और फाइनल पॉइंट सेम है, तो इस एग्जाम्पल में अगर हम डिस्टेंस की बात करें कि हमने कितना डिस्टेंस कवर किया, तो जाने का 10 किलोमीटर और आने का 10 किलोमीटर, तो हमारा टोटल डिस्टेंस कितना हो गया? हमारा डिस्टेंस हो गया 20 किलोमीटर। और अगर मैं आपसे पूछूं कि डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ, तो डिस्प्लेसमेंट का डेफिनेशन क्या होता है? इनिशियल और फाइनल पॉइंट के बीच का डिफरेंस कितना है। तो अभी तो हमारे इनिशियल पॉइंट भी हमारा घर है और फाइनल पॉइंट भी हमारा घर है, तो दोनों में तो कोई डिफरेंस है ही नहीं, तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे? जीरो डिस्प्लेसमेंट हुआ। तो जब भी कोई ऑब्जेक्ट जहां से निकला होता है, घूम फिर कर अगर वहीं वापस आ जाता है ना, तो उसको हम लोग बोलते हैं कि उसका डिस्प्लेसमेंट कितना है? जीरो है। तो डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट I hope थोड़ा सा आपको क्लियर जो है हो गया होगा, ठीक है। चलो एक और एग्जांपल से आगे समझते हैं। यहां पर देखो, To represent the displacement of an object along with magnitude, we also need the direction of the motion. Such quantity is called vector quantity. अगर हमें डिस्प्लेसमेंट को समझना है तो हमें यह भी देखना पड़ेगा कि हम जिस रास्ते में जा रहे हैं, जितना डिस्टेंस हम कवर कर रहे हैं, उसका डायरेक्शन क्या है। क्या हम ईस्ट डायरेक्शन में जा रहे हैं, वेस्ट डायरेक्शन में जा रहे हैं, या नॉर्थ में जा रहे हैं, या साउथ में जा रहे हैं। तो जो डिस्प्लेसमेंट होता है वो डायरेक्शन के बिना अधूरा होता है। और ऐसी कोई भी क्वांटिटी जिसमें दो चीजें होती हैं, एक तो मैग्नीट्यूड होता है, मैग्नीट्यूड मतलब क्वांटिटी होता है, और दूसरा डायरेक्शन होता है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? डिस्प्लेसमेंट बोलते हैं, ठीक है। जैसे मैं अगर मैं बोलता हूं कि मैं 10 किलोमीटर गया, अब ये 10 किलोमीटर में किधर गया, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ नहीं पता, तो ये जो 10 किलोमीटर है ना, ये सिंपली डिस्टेंस है, मैंने 10 किलोमीटर का डिस्टेंस ट्रेवल किया। लेकिन अगर मैं अपने बोलने की भाषा बदल दूं कि मैं 10 किलोमीटर नॉर्थ साइड में गया, अपने घर से 10 किलोमीटर नॉर्थ साइड में गया, तो अब देखो ये जो 10 किलोमीटर है ना, इसी को बोलते हैं क्वांटिटी, और क्वांटिटी को ही क्या बोलते हैं? मैग्नीट्यूड। तो 10 किलोमीटर हमारा क्या हो गया? मैग्नीट्यूड हो गया, और नॉर्थ क्या हो गया? हमारा डायरेक्शन हो गया। तो जब मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों मिलते हैं तो उसको हम लोग बोलते हैं वेक्टर क्वांटिटी, और जब सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है तो उसको हम लोग बोलते हैं स्केलर क्वांटिटी। तो जैसे पहले वाले एग्जांपल में मैंने बोला कि मैं 10 किलोमीटर गया, तो मैंने डायरेक्शन तो बताया नहीं, तो जब मैं डायरेक्शन नहीं बताता हूं तो उसको हम लोग बोलते हैं स्केलर क्वांटिटी। और जब मैं बोलता हूं कि मैं 10 किलोमीटर नॉर्थ में गया या ईस्ट में गया या वेस्ट में गया, उसको बोलते हैं हम लोग क्या? वेक्टर क्वांटिटी जो है हम लोग बोलते हैं। तो एक और बार रिवाइज करते हैं।
पहला डेफिनेशन हमने क्या पढ़ा, हमारा डिस्टेंस क्या होता है। तो डिस्टेंस क्या होता है, अपने जर्नी के दौरान जो भी टोटल लेंथ ऑफ पाथ हम कवर करते हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं, डिस्टेंस बोलते हैं। डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, हमारा इनिशियल पोजीशन क्या था और फाइनल पोजीशन क्या है, इन दोनों के बीच में जो डिफरेंस है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, डिस्प्लेसमेंट बोलते हैं। ठीक है, उसके बाद दूसरा चीज हमने समझा, स्केलर क्वांटिटी क्या होती है और वेक्टर क्वांटिटी क्या होती है। तो स्केलर क्वांटिटी वो क्वांटिटी होती है जिसमें सिर्फ और सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है, ठीक है, जिसमें सिर्फ क्वांटिटी की बात की जाती है, डायरेक्शन का बात नहीं किया जाता। ठीक है, और दूसरा जो वेक्टर क्वांटिटी है वो क्या होता है, वेक्टर क्वांटिटी वो क्वांटिटी होती है जिसमें मैग्नीट्यूड के साथ साथ कोई ना कोई एक डायरेक्शन भी जो है होता है या डायरेक्शन की बात की गई होती है। चलो एक एग्जांपल देखते हैं। In the above example if the object cover the distance only from O to A, अगर ऊपर वाले एग्जाम्पल को अगर हम लोग देखते हैं, कौन सा एग्जाम्पल, ये वाला ऊपर वाला, ये जो हम लोग का यहां दिया था ना, ये वाले एग्जाम्पल को अगर हम देखते हैं तो अगर कोई ऑब्जेक्ट सिर्फ ओ से निकलकर ए तक जाता, ओ से निकलता और ए तक जाता, तो उस केस में क्या होता, देखो यहां पर क्या बोल रहा है कि अगर हमारा ऑब्जेक्ट ओ से लेके ए तक जाता तो हमारा डिस्टेंस कितना होता, 50 किलोमीटर, और डिस्प्लेसमेंट भी हमारा कितना होता, 50 किलोमीटर, क्योंकि इस केस में इनिशियल पॉइंट ये था हमारा ओ और फाइनल पॉइंट हमारा क्या था, यहां पर ए था। तो अगर वो ऑब्जेक्ट ए से ओ से निकलता और ए पे जाके रुक जाता तो उस केस में हमारा डिस्टेंस भी कितना होता, 50 किलोमीटर होता, और हमारा डिस्प्लेसमेंट भी क्या होता, 50 होता। क्यों? क्योंकि यहां पर 50 है और यहां पर 0 है, तो डिस्प्लेसमेंट कैसे निकालेंगे, final position minus initial position, तो कितना आ जाएगा, 50 किलोमीटर। अगर ऑब्जेक्ट ओ से ए तक जाता तब की बात है ना ये, मतलब अगर आप अपने घर से निकलते और स्कूल जाकर रुक जाते तो इन दोनों के बीच में अगर मैं पूछता डिस्टेंस कितना है तो 10 किलोमीटर होता, और डिस्प्लेसमेंट भी पूछता तो कितना होता, डिस्प्लेसमेंट भी हमारा 10 ही किलोमीटर होता, क्योंकि फाइनल पोजीशन अभी हमारा स्कूल है। Thus the magnitude of displacement and distance is equals. तो इससे हमें एक बात समझ में आता है कि डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट दोनों का जो मैग्नीट्यूड होता है वो क्या होता है, सेम होता है। डिफरेंस क्या होता है दोनों में, डायरेक्शन का बात जो है होता है। अगर डायरेक्शन जुड़ गया तो डिस्प्लेसमेंट है, डायरेक्शन नहीं जुड़ा तो वो सिर्फ आपका डिस्टेंस है। If the object moves from O to A and return back to O, then the total distance, total length of the path is 50 plus 50 kilometer, which is equals to 100 kilometer. वही बोल रहा है कि अगर ऑब्जेक्ट O से निकला और A पर गया, कितना किलोमीटर गया, 50 किलोमीटर, 50 किलोमीटर गया और 50 किलोमीटर वापस आ गया, तो अगर हम लोग टोटल डिस्टेंस की बात करते तो जाने का 50 किलोमीटर, आने का 50 किलोमीटर, कितना हो जाता डिस्टेंस, 100 किलोमीटर। लेकिन हमारा डिस्प्लेसमेंट कितना होता, जीरो। क्यों? क्योंकि वो निकला कहां से था, इनिशियल पोजीशन इसका ए ओ था और फाइनल पोजीशन भी इसका यही है, तो दोनों में तो कोई डिफरेंस ही नहीं है, जीरो किलोमीटर का डिफरेंस है, तो हमारा डिस्प्लेसमेंट क्या हो जाता, जीरो हो जाता। ठीक है, अब देखो एक, एक और एग्जांपल यहां पर दिया हुआ है।
A man walks three kilometre towards east. एक आदमी जो है तीन किलोमीटर ईस्ट की तरफ गया। आपको मैप में मालूम होगा कि ईस्ट हमेशा इधर होता है, ये वेस्ट होता है, ये नॉर्थ होता है और ये साउथ होता है। तो एक आदमी ए पे खड़ा था, वो ए से बी तक तीन किलोमीटर गया। लेटर ही मूव्स एट मीटर, अब वो एट मीटर नॉर्थ की तरफ गया और उसके बाद तीन मीटर जो है वेस्ट की तरफ गया। अगर हम इसमें टोटल डिस्टेंस की बात करें तो हमारा डिस्टेंस कितना होगा, तीन मीटर प्लस आठ मीटर प्लस तीन मीटर, तो तीन प्लस आठ होगा ग्यारह, ग्यारह प्लस तीन कितना होगा, चौदह मीटर। तो हमारा डिस्टेंस कितना होगा, चौदह मीटर। लेकिन अगर हम डिस्प्लेसमेंट की बात करें तो हमारा इनिशियल पोजीशन क्या था, मतलब उस आदमी का इनिशियल पोजीशन क्या था, ए, और फाइनल पोजीशन कौन सा है, डी है। तो फाइनल पोजीशन और इनिशियल पोजीशन के बीच में देखो कितने का गैप है, इन दोनों के बीच में आठ मीटर का डिस्टेंस है, आठ मीटर का क्या है, गैप है। तो हमारा डिस्प्लेसमेंट कितना होगा, आठ मीटर, और हमारा डिस्टेंस कितना होगा, चौदह मीटर। तो यहां से एक बात हमेशा ध्यान में रखना कि जो डिस्टेंस होता है ना, वो डिस्प्लेसमेंट के बराबर तो हो सकता है लेकिन उससे कभी भी छोटा नहीं होगा। मतलब डिस्प्लेसमेंट हमेशा छोटा होगा या बराबर होगा, डिस्टेंस को कभी भी एक्सीड नहीं करेगा, जबकि डिस्टेंस जो होता है वो डिस्प्लेसमेंट से बड़ा हो सकता है। जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाएंगे तो आपको ये बात जो है समझ में आते जाएगा। आई होप आपको डिस्टेंस, डिस्प्लेसमेंट और आपका वेक्टर क्वांटिटी, स्केलर क्वांटिटी आपको समझ में आ गया होगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अच्छे से पढ़ते रहिएगा। Bye bye.